अलीगंज कभी हर्षवर्धन के भव्य साम्राज्य का हिस्सा था और इसका उल्लेख 7वीं शताब्दी के चीनी तीर्थयात्री ह्वेनसांग के खातों से मिलता है, जो सन 647 AD में इस रास्ते से गुजरा था। एक पुराने विवरण में कासगंज को एक ऊंचे स्थान पर होने का उल्लेख है। इसकी जल निकासी एक मील दूर काली नदी की ओर बहती है। यहाँ एक किला था जो अब लगभग समाप्त होने की कगार पर है। अब केवल दो गुम्बद जीर्णशीर्ण अवस्था में बची खड़े हैं। इसका निर्माण Muhammad Khan bangash चेले नवाब याकूत अली खान के मार्फत करवाया था। आइए समझने की कोशिश करते हैं कि कौन था नवाब याकूत अली खान। असल में याकूतगंज का मूल नाम सराय नूरी था। पहले ये एक सराय थी। इस सराय का नाम नूर बख्श पुत्र फैज के नाम सराय नूरी रखा गया। याकूत अली सराय नूरी का ही एक किन्ना था, जो नवाब bangash Muhammad Khan का चेला भी था। 1742 में याकूत अली ने सराय नूरी मोहम्मद bangash खान को तोहफे में दे दिया। याकूत अली खान को उसकी सेवा व समर्पण के लिए खान बहादुर का खिताब प्रदान किया गया था। उसे पक्के मकान, बिल्डिंग व बाजार बनाने की इजाजत दी गई। नवाब Muhammad Khan bangash ने नवाब याकूब अली खान द्वारा किले का निर्माण करवाया। याकूत अली खान राज्य का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। उसे कासगंज का भार सौंपा गया। सत्रह सौ उनतालीस में उसने सात बाजारों का निर्माण कराया: याकूतगंज, खुदागंज, अलीगंज, कोरियागंज, नवीगंज, दरियागंज व कासगंज। कासगंज के मोहल्ला नवाब में ऐतिहासिक जामा मस्जिद स्थित है। इसका निर्माण नवाब याकूत अली खान ने ही कराया गया था। मस्जिद को बने हुए दो सौ इक्यासी वर्ष हो चुके हैं। इसके परिसर में लगभग पाँच हजार लोग एक साथ नमाज अदा कर सकते हैं। जामा मस्जिद में एक मदरसा अशरफिया रौजतुल उलूम जाम सन उन्नीस सौ उन्यासी से चल रहा है, जिसमें दूर-दूर से बच्चे दीनी तालीम हासिल करने आते हैं।